ताना सिकंद्रा शेतर से लापता युव की पुलिस ने गुत्ती सुलजा ली है प्रेम संबंदों के चलते पतिनी ने ही प्रेमी के साथ मिलकर पति की हत्या की और लाश को यमना में फेक दिया था पुलिस यमना को खंगाल रही है लेकिन शब बरमाद नहीं हुआ है ताना सिकंद्रा शेत में युव की हत्या के बाद पुलिस अब बरमाद करने का प्रयास कर रही है रादनगर के रहने वाला हरियों 3 नवंबर को अचानक लापता हो गया था तलाश करने के बाद पिता राजवीर सिंग ने थाने पर गुमशुदगी लिखाई थी पुलिस हरियों को तलाशने में जुटी है लेकिन पता नहीं चल रहा था इसी वीच पतनी भी गाइब हो गई थी पुलिस ने पतनी और उसके प्रेमी को हिरासत में लेकर पूश्टाच की तो मामले का खुलास होने में देड़ नहीं लगी पूश्टाच करने पर पतनी ने उसका अनावरन गटना का कर लिया गया जिसमें उस वेक्ती की पतनी और उस पतनी की प्रेमी इन दोनों ने मिलकर उस वेक्ती की हत्या कर दी थी उन लोगों के निसांदेही पर डेड़ बाडी की जो है बरामतगी के लिए प्रयास किये गया चुकि उसे यमना नदी में फे पतनी की निशान देही पर पुलिस यमना को खंगानले में लगी हुई है फिर भी हर योम का शव नहीं मिल सका SSP बबलु कुमार ने बताय की मामला प्रेम प्रसंग का है पतनी प्रेमी के साथ रहना चाती थी इसका पती विरोध करता था इसके चलते पतनी ने प्रेमी संग हत्या की योजना बना डाली युवक की पतनी और उसका प्रेमी पुलिस हिरासत में है यमना में लाश मिलने के बाद मामले का खुलासा कर दिया जाएगा। उधर हरियों की हत्या की बात सामने आने पर परिवार में कौरा मचा हुआ है।